हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Hari Mirch ka Achar। तो सबसे पहले आपको हरी मिर्च को नमक के पानी से अच्छे से धो के सुखा के लेना है। तो यहाँ पे मैंने ली है ये 10 से 12 हरी मिर्च, एक टेबलस्पून अक्खा धनिया, एक टेबलस्पून बड़ी सौंफ, पाँच टेबलस्पून सेंगदाने का तेल, आप कोई भी तेल ले सकते हो। ये दो टेबलस्पून राई की दाल, आधा टीस्पून हींग, तीन से चार लौंग और ये दालचीनी, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून से थोड़ा कम नमक। तो आपको हरी मिर्च इस तरह से काट लेनी है। देखिए इस तरह से बीच में से कट करके इसके से छोटे-छोटे पीसेस कर लेने हैं। तो इसी तरह से सारी हरी मिर्च को हम लोग काट लेंगे। एक बाउल में आपको गरम तेल लेना है। तो तेल ज़्यादा भी गरम नहीं चाहिए, तो इसलिए पहले आप चेक करके लीजिए। थोड़ी सी राई की दाल डाल के अगर ये जलती नहीं है तो ठीक है, नहीं तो फिर तेल को थोड़ा ठंडा होने दीजिए। अगर जलती है तो तेल का टेम्परेचर एकदम सही है। तो इसमें अभी हम लोग हींग डाल देंगे और इसमें अभी राई की दाल भी डाल देंगे। तो राई की दाल को आपको तेल में अच्छे से तलने देना है इस तरह से। और अभी इस गरम तेल में ही हम लोग ये धना और सौंफ का मैंने ये थोड़ा सा दरदरा पाउडर बना के लिया है, वो डाल देंगे। ये लौंग और दालचीनी कूट के लिए है और ये हल्दी पाउडर। तो ये सभी मसाले इसमें अच्छे से इसे तल के आएंगे। इसको आपको अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। तो इसमें अभी ये नमक डाल देंगे। अभी ये मसाला पूरी तरीके से ठंडा होने के बाद हम लोगों ने जो मिर्ची कट करके रखी है उसमें डाल देंगे। तो हम लोगों ने ये सारी मिर्चियाँ कट करके लिए हैं, उसमें अभी ये मसाला डाल देंगे। ये मसाला पूरा ठंडा हो गया अभी। उसके बाद हम लोग ये मसाला ठंडा होने के बाद इसमें डाल रहे हैं। और अभी इसमें हम लोगों को ये एक टेबलस्पून नींबू का रस डालना है। और इसमें अभी ये एक टेबलस्पून शक्कर डाल देंगे। अगर आपको शक्कर पसंद नहीं हो तो आप नहीं भी डाल सकते हो। ये अचार तैयार होने के बाद आपको इसको दिन में दो बार तो हिलाना ही है। ऐसे ऊपर नीचे चम्मच से आपको दिन में दो बार आपको इसको हिलाना है। अभी आपका ये अचार बिल्कुल बनके तैयार है। आप इसको तुरंत भी खा सकते हो, पर एक दो दिन के बाद इसका टेस्ट और भी बहुत अच्छा आता है। और अगर आपको ये मिर्ची का अचार पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।